हलो motherfvern Son, Welcome back to the channel web4click और आज हम बात करने वाले है loopcut tool के बारे में तो सबसे पहले एक cube ले ले लेते हैं इसको Scale पर क्लिक करेंगे और Scale पर क्लिक करके से थूड़ा सा Scale करके थूड़ा बढ़ा कर लेते हैं और थूड़ा सा X axis पर थूड़ा सा बढ़ा कर लेते हैं Tab दबा के Edit Mode में चलते हैं यहां पे जब नीचे की तरफ आएंगे तो यहां पे आपको Loop Cut दिखाई देगा या तो इस Tool से हम इसको यूज कर सकते हैं या फिर इसका shortcut है Ctrl-R लेकिन दोनों में थोड़ा सांतर है चलिए पहले इस Tool की मदद से देख लेते हैं तो आप देखें कि यहां पे एक छोटी सी Window आ जाएगी Zoom करकर दिखा देता हूं इस Window को जब मैं Open करूंगा तो इसमें कुछ Options दिखाई देंगे सबसे पहला Option है Number of Cuts Number of Cuts को आप देख सकते हैं कि मैं इसको Zero नहीं कर सकता तो अब इस Cut को अगर मुझे हटाना है तो मैं क्या करूंगा तो सबसे पहले इस Cut को हटाने का तरीगा देख लेते हैं Simply मैं Age को Select करूंगा और Alt दबा के पहले इस Cut को Select कर लूँगा Alt से इसमें Loop Selection काम करेगा और चारों तरप से यह इसको Select कर लेगा अगर Selection के सारे Shortcuts आपको देखने हैं तो आप मेरे Episode No.2 में जाके देख सकते हैं तो अगर मुझे इसे Delete करना है तो Simply Right Click लूँगा और Dissolve Ages पे जैसे किलिए करूँगा आप देखेंगी यहां से वो Cut Remove हो चुका है तो इस तरीके से जो भी Cut हमने लगाया है उसको हम यहां से हटा सकते हैं दुबारा से एक वार Cut लगाते हैं इस पे आप देखेंगे सिंगल के लिए पे एक Cut लगा देगा और यह ऐसी मैं किसमे Cut लगाऊंगा मेरे सामने एक Window Open हो जाएगी और इस Window में कुछ Option मुझे मिलेंगे सबसे पहला है Number of Cuts Number of Cuts अगर मैं बढ़ाता हूं तो आप देखेंगे इसमें और भी Cut बढ़ रहे हैं इसी तरीके से मैं इसे कम करना चाहूं तो कम कर सकता हूं और अगर मैं Smoothness पे अगर पढ़ाता हूं तो आप देखेंगे कि यह इसको अंदर या बाहर की तरफ Smooth करेगा छोटा या बड़ा करेगा पतला या मोटा करेगा पतला या मोटा जो कर रहा है यही इसकी Smoothness है Invert Square का मतलब है यहां पर बहुत शारी Shape दे रखी है अगर मेरे पास यह एक Shape है और अगर मैं इसको Square में देखना चाहता हूं तो यह Square में करेगा और अगर Sharp पे करना चाहता हूं तो यह इसको Sharp में और Linear में करना चाहता हूं तो यह इसको Linear में दखाएगा इस तरीके से यहाँ पे हम अपनी शेप को चेंज कर सकते हैं फैक्टर जो हमने कट्स लगाए है इसको आगे पीछे कर सकते हैं आप देख सकते हैं कि यह आगे पीछे हो रहा है Ctrl-Z कर लेते हैं एक कट हम वर्टिकली और एक हम होरिजोंटली भी लगा सकते हैं इसमें यहां पे अगर हम इसकी Side के लाएंगे तो यह इसमें नीचे की तरह कुट लगादेगा देख सकते हैं आप अगर मैं Face को सेलेक्ट करके टिक करूंगा तो आप देखेंगे कि इसमें इसने लगा दिये है तो यह जो लूप कट है यह basically किसी भी object को काटने के काम करता है Ctrl Z लगा दबाते हैं अब shortcut की बात करते हैं shortcut कैसे अलग है इसका जो shortcut है वो है Ctrl R जैसे ही मैं Ctrl R दबाऊंगा यह cut लगाने के लिए activate हो जाएगा और scroll wheel दबाके मैं इसमें अपने number of cuts बढ़ा सकता हूँ यह scroll उपर यह नीचे करके इसको number of cuts को कम्याद जादा कर सकता हूँ अगर मैं एक cut लगाता हूँ और एक click करूँगा उसमें एक single click पे ही यह cut हो जाता था लेकिन इसमें अगर मैं click करूँगा तो यह मुझे दो arrow बना देगा अगर मैं चाहता हूँ अब आप देख रहे हैं कि यह मेरा जो cut है वो disbalance हो गया है अगर मैं चाहता हूँ यह cut बिल्कुल middle में वहीं अपनी position पर आ जाए तो मैं right click ले लूँगा आप देख सकते हैं right click लेते हैं यह चाहें कहीं पर भी हो वो middle में इसको set करेगा लेकिन ctrl r दबा के अगर मैं इसमें इसको कहीं और ले जाके cut करना चाहता हूँ तो मैं वहाँ पर cut लगा सकता हूँ अगर मैं इस cut को move करना चाहता हूँ तो factor से move कर सकता हूँ और by chance अगर मेरी window चली जाती है तो उस window को मैं दुबारा नहीं ला सकता लेकिन फिर भी मैं इसको अगर move करना चाहता हूँ तो alt दबाऊँगा और इस पर click करूँगा तो यह loop selection कर देगा और अब मैं move tool का इस्तमाल करके इसको इधर से उदर ले जा सकता हूँ तो यह तरीका है जब cut लगाने वाली window अगर यहां से remove हो जाती है तो हम इस तरीके से इसको move कर सकते हैं Ctrl Z करके वापस लेते हैं जैसे ही आप इसको लंबे समय तक दबाए रखेंगे तो इसमें एक दूसरा भी option है जिसका नाम है offset age loop cut अब यह offset age loop cut कैसे काम करता है देख लेते हैं यह loop cut के उपर ही काम करता है मालीजी मैं Ctrl R दबा के एक cut लगा देता हूँ एक cut और लगाता हूँ अगर मैं चाहता हूँ कि इन दोनों को दोनों तरफ set किया जाए तो alt दबा के या तो set कर सकता हूँ move करूँगा इसको इधर set कर दूँगा alt दबा के इसको set करूँगा और इसको इधर set कर दूँगा तो यहां पर आप देख रहे हैं कि यहां पर अभी मुझे कुछ idea नहीं है हो सकता यह दोनों equal है या नहीं है लेकिन मैं चाहता हूँ कि दोनों एक्टम equal position में अगर मुझे यह set करनी है तो उसके लिए आता है मेरा loop age cut tool loop age cut tool भी loop cut पर ही काम करता है अगर मैं एक single loop पर लगाता हूँ अब मैं loop age cut का इस्तमाल करूँगा और इसको दोनों तरफ click करके अगर बढ़ाता हूँ तो आप देखेंगे यह इसको दो cut में divide कर देगा और दोनों तरफ यह cut एकदम equally जा रहे हैं और जहां पर मैं छोड़ना चाहूँ वहां पर मैं इसको छोड़ सकता हूँ इसी तरीके से अगर मैं बीच में loop cut एक cut लगा देता हूँ Ctrl-R दगा के अब अगर मैं इसको इस्तमाल करूँगा और इसको दोबारा से देखूँगा तो उपर से नीचे मैं इसको set कर सकता हूँ तो इस तरीके से हम इसको दौनों position में divide करके equally set कर सकते हैं offset age loop cut की help से age loop cut का जो shortcut है वो है Ctrl-Shift-R अगर मैं Ctrl-Shift-R को press करूँगा तो मेरा age loop cut activate हो जाएगा इस वाली age को alt दबा के select करेंगे और Ctrl-Shift-R से click करके मैं इसको दूसरा cut लगा सकता हूँ तो Ctrl-Shift-R age loop cut का shortcut है और loop cut का shortcut है Ctrl-R इनको याज में रखना है आईए अब कुछ example देख लेते हैं object में चलके इसको delete करते हैं shift-A करके पहले एक cube ले लेते हैं scale पे click करके इसको थोड़ा सा scale कर लेते हैं और move पे click करेंगे इसको थोड़ा सा उपर कर लेते हैं चलते हैं edit mode में अब मैं चाहता हूँ कि एक chair बनाई जाए तो chair बनाना बहुत ही आसान है इन cut की मदद से loop cut पे अगर मैं click करूँगा एक cut मैं इधर लगा देता हूँ और एक cut मैं इधर लगा देता हूँ अब मैं इसमें offset age loop cut का इस्तमाल करूँगा इस पे click करके इसको इधर की side अगर मैं खीशता हूँ तो दो cut अपने दोनों विपरीद दिसाओं में यहां पे set हो जाएंगे इसी तरीके से alt दबा के इसे set करेंगे और ctrl shift r दबा के दूसरा एक cut लगा के दोनों तरफ set कर लेंगे दो ages को अब face पे select करेंगे और ये ये और ये वाले जो face हैं ये उपर की तरफ जाएं और इसके जो pie हैं shift दबा के इसको select कर सकता हूँ मैं तो ये जो pie हैं इसके ये नीचे की तरफ निकले हैं अगर मैं extrude करने का shortcut है e अगर मैं दबाता हूँ तो by default वो z direction में मुझे देगा extrude करके और आप देखें कि ये एक ही side में निकलेंगे उसका reason क्या है कि ये अभी globally काम कर रहा है पूरे word के लिए जो हमारी जो global axis है इनके लिए काम कर रहा है लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये locally काम करें individually हर एक face के लिए अलग-अलग direction में तो उसके लिए मैं क्या करूँगा face पर जाऊँगा extrude face along norms पर क्लिक करूँगा और अभी आप देखेंगे कि ये मुझे अलग-अलग face के लिए अलग-अलग position में इसने निकाल के दे दी जाए इस तरीके से मैं simply एक chair बना सकता हूँ दूसरा example देखते हैं इसको delete कर लेते हैं फिर से cube लेगे scale कर लेते हैं इस पार एक table बना के देखते हैं move tool पर करके इसे उपर कर लेते हैं edit mode में जाएंगे अगर मैं table बनाऊँगा तो मुझे pie नीचे की तरफ से निकालने होगे अगर मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं कोई loop cut लगाता हूँ तो वो सारे के सारे पूरी एक पूरे object पे एक cut लगा देता है लेकिन मैं चाहता हूँ कि सिर्फ इसके एक ही side में वो cut लगाए इसके लिए क्या करूँगा मैं face को select करूँगा और y दबाऊँगा y दबाने पे क्या होगा कि यह जो face है वो अलग हो जाएगा ctrl z दबाके मैं इसको वहीं पे set कर देता हूँ अब मैं इसमें face में अगर loop cut लगाऊँगा तो यह cable इस face के लिए cut इसमें लगा देगा ctrl r दबाके मैं इसमें cut लगा देता हूँ right click लूँगा एक और एक cut मैं इधर से लगा देता हूँ ctrl r दबाके 9 दबाऊंगा तो यह मेरे नीचे का portion को दिखा देगा अब मैं इसको offset age loop cut है इसकी help से यह जो इसकी दौनों तरफ मैंने cut लगाए हैं यह मैं side मैं कर सकता हूँ लेकिन अभी मेरी age select नहीं है तो मुझे age select करने के लिए alt दबाके इसकी click करना होगा ctrl shift r दबाऊंगा और इसको यहां पे set कर लूँगा इसी तरहीं से alt दबाके age को select करूँगा ctrl shift r दबाऊंगा और इसको यहां से set कर दूँगा अब मैं यहां से यह pie extrude कर सकता हूँ face पे select करूँगा और यहां से in face को पकड़के मैं नीचे की तरफ e दबाके कर सकता हूँ आप देख सकते हैं कितनी आसानी से मेरी table बन चुकी है तो यह था loop cut और offset age loop cut अगली वीडियो में हम जानेंगे कि knife tool को कैसे इस्तमाल करते हैं और channel को अभी आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए क्योंकि मैं आगे लाने वाला हूँ animation की बहुत ही अच्छी वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में good bye